दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे अप्रैल 2021 love rashifal, kanya love life, कन्या राशि वालों, वर्गो साइन वालों, आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी अप्रैल 2021 की। अप्रैल का महीना आपके प्रेम संबंधों के लिए कैसा जाएगा, इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों love rashifal शुरू करें उससे पहले आपको बता दें कि हमारा love rashifal चंद्र राशि के आधार पर होता है, मून साइन के अनुसार होता है। तो उसी के अनुसार इस love rashifal को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। आइए दोस्तों शुरू करते हैं आपका love rashifal. सबसे पहले ये भी बता दें कि आपको अपनी कुंडली के अकॉर्डिंग भी कुछ चीज़ें मैच करनी चाहिए, जैसे कि ग्रह स्थितियां जो बन रही हैं, क्योंकि अप्रैल का महीना बेहद खास इसलिए हो जाता है, पांच ग्रहों के राशि परिवर्तन हो रहे हैं और चंद्रमा को मिला लिया जाए तो छह ग्रह हो जाते हैं, और चंद्रमा को छोड़ देते हैं क्योंकि चंद्र राशि जो चंद्रमा के आधार पर हम राशिफल बनाते हैं वो डेली राशिफल बनाते हैं। और आपको हम डेली लव लाइफ के बारे में बताते हैं, यानी कि डेली love rashifal भी आपको देते हैं, क्योंकि ये चैनल ही Love Tips With Atul ji है, ये केवल और केवल लव लाइफ के लिए है। यहाँ पर आपके रिलेशनशिप के बारे में जानकारी ही मिलती है और कोई जानकारी नहीं मिलती है। हम आपको डेली लव लाइफ के बारे में जो बताते हैं वो चंद्रमा के आधार पर होता है, इसीलिए यहाँ पर आपको और ग्रहों के आधार पर भी बताते हैं, सभी ग्रहों के, आठ ग्रहों के आधार पर बताते हैं। इसलिए इस राशिफल को पूरे महीने याद रखना और डेली लव लाइफ के बारे में जानना आपके लिए अति आवश्यक है। तो आइए जानते हैं कि कैसा रहेगा, सिंगल हैं तो कैसा रहेगा, रिलेशनशिप में हैं तो कैसी स्थितियां रहेंगी, मैरिड हैं तो कैसी स्थितियां रहेंगी। आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करेंगे जो लोग सिंगल हैं उनकी। वर्गो साइन वालों, आपके लिए अगर आप सिंगल हैं तो देखिए, सिंगल के लिए एक फॉर्मूला सबसे ज़्यादा बेस्ट है कि अगर कोई सिंगल है तो उसको कोई ना कोई दोस्त मिलना चाहिए। पहले दोस्त बनेगा तभी उसके मन में फीलिंग जागृत होंगी, उसके बाद में वो इजहार करेगा। तो यहाँ पर तृतीय भाव जो है मित्रता का भाव है। आपके तृतीय मंगल बनते हैं। मंगल राशि परिवर्तन करेंगे इस महीने, मंगल राशि परिवर्तन करेंगे चौदह अप्रैल। चौदह अप्रैल को राशि परिवर्तन करके मिथुन में जाएंगे। मिथुन राशि आपके दसम भाव में पड़ती है। दसम भाव में पड़ने की वजह से अब मैं आपको बता दूं, बहुत, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो एस्ट्रोलॉजी को उतना समझते नहीं हैं, तो उन्हें क्या है, उन्हें सिर्फ और सिर्फ ये जानना है कि होने वाला क्या है। मैं तो आपको समझाता हूं, क्योंकि जो भी जानकारी देता हूं वो सटीक देता हूं, एस्ट्रोलॉजी के अनुसार देता हूं। तो यहां पर मंगल जब दसम भाव में जाएंगे तो आपको आपके ऑफिस में या कार्य क्षेत्र में आप जहां पर हैं वर्तमान में, वहां पर आपके कोई दोस्त बन सकते हैं। कब? चौदह अप्रैल के बाद में। चौदह अप्रैल से पहले भी स्थितियां ये बनती हैं कि आपके लिए अगर कोई नया दोस्त बनाना चाहते हैं तो वो चौदह अप्रैल के बाद में बनेगा, और चौदह अप्रैल से पहले भी कोई आपका दोस्त हो सकता है। मतलब आपके अभी लाइफ में कोई है जिसे आप प्रपोज करना चाहते हैं, जिसके लिए आपके मन में फीलिंग जागृत हो रही है, तो निश्चित रूप से फीलिंग बढ़ती जाएंगी, उसके प्रति प्यार बढ़ता जाएगा और उसे इजहार आप अभी मत कीजिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अभी इजहार करने का वक्त नहीं है। इजहार कब करेंगे? इजहार करेंगे आप 25 अप्रैल से लेकर के 28 अप्रैल के बीच में, और उस दिन का love rashifal भी जरूर देखिएगा। इन दिनों में जो विशेष दिन है उसी में कीजिएगा। यहां पर आपको इन दिनों में प्रपोज करना, आपकी बात बन सकती है, आपका प्रपोजल एक्सेप्ट हो सकता है। बाकी हम आपको तीन राशियों के नाम बताएंगे इस वीडियो के लास्ट में, तीन राशियों के नाम बताएंगे। उस राशि के अगर पार्टनर होते हैं तो बहुत उत्तम है, बहुत सही है आपके लिए। अगर रिलेशनशिप में है तब क्या स्थितियां बनती हैं, क्योंकि जिसे इजहार कर दिया, जिसके साथ में आपने प्यार कर लिया, उस व्यक्ति का विचार होता है पंचम भाव से। पंचमेश आपके शनि बनते हैं और शनि आपके पंचम भाव में ही है। प्रेम की वृद्धि होगी और गुरु के साथ में जो युति थी शनि की वो समाप्त हो जाएगी 6 अप्रैल को। 6 अप्रैल से लव लाइफ में बहुत कुछ सुधर जाएगा और हर प्रकार से आपके पार्टनर आपके हो जाएंगे। अभी तक जो गुस्सा आ रहा था वो कम हो जाएगा। हाँ, नखड़े बढ़ेंगे 14 अप्रैल से, आपके पार्टनर के नखड़े बढ़ जाएंगे, कुछ चीज़ों में बहुत ज़्यादा नखरे बढ़ जाएंगे। और 14 अप्रैल के बाद में आपका स्वभाव भी थोड़ा बदल जाएगा। आप ऐसे स्वभाव के हो जाएंगे, पार्टनर को कुछ भी बोल देना, कुछ भी आपको सोचना नहीं, ऐसे ही बोल देना, ये चीज़ें आपके साथ में ज़्यादा होंगी। हाँ, अब अगर हम बात कर लेते हैं एक्स की। एक्स अगर आपका वापस आना चाहता है तो उसे आने की पूरी आप छूट दे देंगे, आप उसका इंतजार भी कर रहे हैं और आपकी लाइफ में वो वापस आ भी सकता है। खास ग्यारह अप्रैल, 11 अप्रैल को शुक्र का परिवर्तन होगा, शुक्र मेष में जाएंगे, अष्टम में जाएंगे, एक्स आ सकता है, अफेयर फिर से चालू हो सकता है। तो ये स्थितियां हैं। अब बात कर लेते हैं मैरिड लाइफ की। मैरिड लाइफ में गलतफहमियां बहुत बनेंगी। कब गलतफहमियां बनेंगी? 16 अप्रैल 2021 से पहले गलतफहमियां बुध के कारण बनेंगी। बुध जो कि नीच राशि के हो जाएंगे, नीच राशि के रहेंगे 16 अप्रैल तक, और 16 अप्रैल से पहले आप जो भी बोलेंगे, पार्टनर को बोला कुछ और, वो समझेंगे कुछ और, गलतफहमियां बन जाएंगी। और एक बात और, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर बन सकता है आपका या आपके पार्टनर का। कब? 11 अप्रैल के बाद में। इस वजह से भी प्रॉब्लम बनेगी और गलतफहमियां भी बनेंगी। अगर एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर बनाने में आपका कोई दिलचस्पी नहीं है, आपकी कोई, आपकी कुंडली में भी ऐसा योग नहीं है, क्योंकि जब कुंडली में नहीं होता है तो क्या होता है, इस गोचर का फल आपको कितना मिलता है? इस गोचर का फल इतना मिलता है कि आपके साथ में लोग फ्लर्ट कर सकते हैं। अगर आपको दिलचस्पी नहीं है लेकिन आपके साथ में लोग फ्लर्ट कर सकते हैं, आपके साथ में अफेयर बनाने की कोशिश कर सकते हैं, आपकी, आपसे कम उम्र के लोग आपसे कोशिश कर सकते हैं बात करने की, खास करके महिलाओं से। शुक्र संबंध महिलाओं से रखता है।
तो आपसे बहुत कम उम्र के लोग भी फ्लर्ट करेंगे, लेकिन आपकी दिलचस्पी नहीं है तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप इग्नोर करेंगे, आपके लिए आम बात हो सकती है। और शुक्र से ज़्यादा प्रभावित हैं तो आपके साथ में ऐसी चीज़ ज़्यादा होगी। और उसके साथ साथ मैरिड लाइफ में आपकी कोई गलतफहमी बनती चली जाएगी, बनती चली जाएगी, और वो गलतफहमी इतनी बन जाएगी कि आपके लिए डाइवोर्स जैसी समस्या भी आने लगी या डाइवोर्स की बातें उठने लगें, ऐसी स्थिति भी बन जाएगी। और दोस्तों ये भी स्थिति है कि आपके लिए, क्योंकि आपके सप्तमेश गुरु बनते हैं और गुरु द्वादश में है, यानी कि सप्तम से द्वादश षष्ठम में है, और ये 6 अप्रैल को हो जाएंगे। 6 अप्रैल से थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम भी बनेगी, बहस हो सकती है, और कोर्ट कचहरी अगर मुकदमा चल रहा है, अगर डाइवोर्स का केस फाइल कर रखा है, उसमें खर्चे विवाद बढ़ जाएंगे और कोई रिजल्ट नहीं निकल के आएगा, कार्य धीमे पड़ जाएंगे, डाइवोर्स जैसी समस्या और उलझती चली जाएगी और आपका पैसा खर्च होता चला जाएगा। इस कारण आपका मन भी अशांत हो सकता है। डाइवोर्स अगर लेना चाहते हैं तो कंफ्यूजन भी बन सकती है। देखा जाए तो कोई विश्वास तोड़ सकता है आपके लिए एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर और लिव इन में आपने किसी से उम्मीदें लगाई थी, वो उम्मीदें टूट जाएं। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि जो चिड़चिड़ापन आ रहा था एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में, वो चिड़चिड़ापन खत्म हो जाएगा 14 अप्रैल के बाद में। आपके पार्टनर का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में चिड़चिड़ापन खत्म हो जाएगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में वृद्धि हो जाएगी, एक से अधिक पार्टनर के साथ में या एक से अधिक व्यक्ति के साथ में इन्वॉल्व हो जाएंगे। कब? अगर आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं तब, और 11 अप्रैल के बाद में तब। अगर आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर नहीं रखते हैं तो आपके साथ में केवल इतना ही होगा कि आपके साथ में फ्लर्ट करने की कोशिश करे कोई व्यक्ति, कोई आपके साथ में टाइम पास करने के लिए कहे और आपको बहुत ज़्यादा इसके लिए प्रेरित करे, आपको बहुत ज़्यादा ऐसी भावना मन में भी आने लगे कि कर लेते हैं, लेकिन फिर आपको एक डर भी लगेगा और वो डर आपको इस बात को इस बात को मानने से इनकार कर देगा और आप बहुत सही करेंगे अगर ऐसा करते हैं, क्योंकि इससे एक खतरा और रहता है कि शुक्र का संबंध अष्टम से बन जाए तो शुक्र जो हैं वो आपके द्वितीयेश बनते हैं और द्वितीयेश और नवमेश बनने के चलते ऐसे संबंध बना देते हैं कि विश्वास टूट जाए। अगर आप विश्वास तोड़ते हैं तो आपका भी विश्वास टूट जाए, आपने अफेयर बनाया तो आपके पति भी, आपकी पत्नी भी अफेयर बना सकती है, उस वजह से प्रॉब्लम बन सकती है। इसलिए ध्यान रखिएगा, ऐसी गलती ना कीजिएगा अगर आपको दिलचस्पी नहीं है तो। कोई अगर ज़्यादा ज़बरदस्ती करता है मत कीजिएगा, इग्नोर कीजिएगा। दोस्तों अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं उन लोगों की जिन राश जिन राशियों के पार्टनर अगर आपके होते हैं तो आपके लिए बहुत ही शानदार रहता है। अगर आपके पार्टनर वृषभ राशि के हैं तो आपके लिए बहुत ही शानदार स्थिति है, ब्रेकअप से बच सकते हैं या धोखा खाने से बच सकते हैं इस महीने। उलझने परेशानियां निकट नहीं आएंगी। दूसरी राशि अगर कन्या राशि का ही पार्टनर है तो आपको समय बहुत देगा और आपकी हर बात मानेगा।
कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तीसरी राशि, तीसरी राशि बेहद खास राशि है। ये राशि है मकर राशि। अगर इस राशि का पार्टनर आपका है तो आपके लिए शानदार समय रहने वाला है, लाजवाब समय रहने वाला है, हर प्रकार से आपको प्यार बनने वाला है। और हाँ, अगर मैं यहाँ पर वैसे बताता नहीं हूँ, लेकिन इस बार बता दूँ आपको कि अगर मीन राशि का पार्टनर मैरिड लाइफ में है, मैरिड लाइफ में यानी कि पति पत्नी, आप में से कोई भी आपके पति या आपकी पत्नी मीन राशि के हैं, तो निश्चित रूप से आपके बीच में गलतफहमियां बहुत बनेंगी और बात बात पर कुछ बात कहेंगी, उसका अर्थ कुछ और ही निकालेंगे, मतलब अर्थ का अनर्थ करेंगे, वो चीज़ें होंगी। ये प्रॉब्लम और इन प्रॉब्लम का समाधान आपको डेली लव टिप्स में मिलता है और जो भी उपाय मिलते हैं वो आप किया कीजिए, तो ये प्रॉब्लम आपके जीवन में नहीं आएंगी। दोस्तों, यह था आपका love rashifal. अगर आपको यह love rashifal पसंद आया, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जितना हो सके शेयर करें, क्योंकि इसी से आपको डेली love rashifal और बेहतरीन मिलेगा। आपको डेली love rashifal देखना है तो उसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना। डेली love rashifal जब भी देखें तो इस love rashifal को याद कर लेना, इसे मिला लेना, आपके साथ में बहुत सटीक जाएगा। और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।